नमस्कार, मैं सीमा कौशिक आज आपको घर पे bleach बनाना बताने वाली हूँ। आप किस तरह घर पे bleach बना सकते हैं और अपने चेहरे पे लगा सकते हैं। और ये बिल्कुल हर्बल bleach बनाने वाली हूँ। और जो सामान इसमें डाला जाता है वो आपको आसानी से मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि ये सामान नहीं मिलेगा, ये ये लाना पड़ेगा, सब आसानी से मिलने वाली चीज़ें यूज़ होती हैं। और जो bleach होती है वो चेहरे के बालों को निकालती नहीं है, सिर्फ उनका कलर चेंज करती है। जो हमारे चेहरे की त्वचा होती है उसमें मिक्स हो जाता है बालों का कलर, तो ऐसा पता नहीं चलता कि आपके चेहरे पे बाल है या नहीं। तो दो तीन महीने में अगर आप बाज़ार के करते हैं तो दो तीन महीने में एक बार करना पड़ता है। लेकिन अगर आप हर्बल जो bleach है वो घर पे बना के यूज कर रहे हैं तो हर महीने कर सकते हैं। इसमें कोई केमिकल ऐसी चीज़ नहीं होती जो कि आपको नुकसान पहुंचाए। तो चलिए बनाते हैं घर पे हर्बल bleach. तो सबसे पहले ऐसा जो इनो आता है ब्लू कलर का, वो आपको लेना है। जो अलग कलर के आते हैं इनो वो आपको नहीं लेने, क्योंकि उसमें कलर चेंज करने के लिए उसमें केमिकल वगैरह का या कलर का प्रयोग किया जाता है, तो आपको वो नहीं लेना। आपको ऐसा ही लेना है। पाउच में भी आता है, आप पाउच भी ला सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप ऐसी बोतल ही लाएं। और इसमें आप पढ़ सकते हैं कि इसमें सिर्फ नींबू का सत डाला होता है और जो सजी खार होती है वो डाला जाता है। उसके अलावा कोई ऐसा केमिकल या कुछ ऐसा नहीं डाला जाता जो कि आपको नुकसान पहुंचाए। और क्योंकि मैं सीमा की रसोई में जो फलाहारी रेसिपी होती है उसमें भी ये डालती हूँ, उसमें भी ऐसे कमेंट आते हैं कि आप ये क्यों डालते हैं, इसमें केमिकल आता है या कुछ ऐसा होता है जो व्रत में नहीं खाना चाहिए। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, क्योंकि जो सज्जी खार होती है वो पहाड़ों पे तैयार होती है। जैसे सेंधा नमक या काला नमक होता है जो कि पहाड़ों पे तैयार होता है, वो हम व्रत में इसलिए खाते हैं क्योंकि वो पहाड़ों में तैयार होता है। जो सेंधा नमक काला नमक होता है, जो सफ़ेद वाला नमक होता है वो समुद्र से बनता है, तो वो हम व्रत में नहीं खाते क्योंकि समुद्र में हर तरह के जीव जंतु होते हैं, तो वो नमक हम व्रत में नहीं खाते। लेकिन जो पहाड़ों पे बनता है वो हम व्रत में खाते हैं। उसमें कारण ये होता है, उसमें ऐसा नहीं कि इसमें अनाज है और इसमें अनाज नहीं है, ऐसा नहीं होता। लेकिन इसलिए हम वो पहाड़ों वाला जो नमक होता है, सेंधा नमक या काला नमक, वो हम व्रत में खाते हैं। तो इसमें केमिकल वगैरह ऐसा नहीं है जो कि आपके चेहरे के नुकसान पहुंचाए। और दूसरा जो नींबू का सत होता है वो अपने आप में जो होता है नींबू, तो वो फ़ायदे की ही चीज़ होती है। वो आपको खाने में भी अच्छा रहता है अगर आप खाने में यूज़ करते हैं और चेहरे वगैरह पे लगाते हैं तब भी आपको नुकसान नहीं पहुंचता। तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। आप पढ़ सकते हैं लाने के बाद में कि इसमें क्या क्या डाला जाता है, तो आप पहले पढ़ के फिर चेक कर सकते हैं।
इसके बाद में आपको जो शहद होता है वो लेना है और कोई भी कंपनी का आप ले सकते हैं, इसमें ऐसा नहीं है कि कौन सी कंपनी सही है कौन सा नहीं है, जो भी आपको मिल जाए तो आसानी से शहद भी मिल जाता है। और इसके बाद में आपको एक लेना है नींबू, जो कि सबको आसानी से मिलने वाली चीज़ है। और इसके बाद में लेनी है आपको हल्दी पाउडर, जो कि सबके घर में उपलब्ध होता है। तो चलिए बनाते हैं अभी आपको किस तरह bleach तैयार करनी है। तो आपको सबसे पहले शहद लेना है इस तरह। तो ये छोटे साइज की चम्मच है, तो ये मैं दो चम्मच शहद ले रही हूँ। तो अगर थोड़ी बड़ी साइज है तो थोड़ा सा आप शहद कम कर सकते हैं। इसके बाद में बिल्कुल हल्की सी इस तरह चुटकी में लेके और आपको हल्दी लेनी है, इतनी ही लेनी है आपको, ज़्यादा नहीं लेनी। और इस तरह हल्दी को शहद में मिक्स कर देना है। इसके बाद में आपको लेना है नींबू। तो इस तरह नींबू का रस निकाल देंगे, छान लेंगे ताकि बीज जो है वो निकल जाए। तो इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिला देना है। अभी इसके बाद में हल्का सा शहद और डाल लेंगे और मिला देंगे। इस तरह मिक्स कर लेना है। इसके बाद में हम इनो लेंगे। तो इस तरह चम्मच में आधा चम्मच इनो डाल के और इस तरह मिक्स कर देंगे। तो इस तरह तैयार हो गए हैं bleach हमारा। और इसके बाद में पहले आप हाथों पे लगा के चेक कर लें इस तरह कि आपको एलर्जी वगैरह या कोई ऐसा नहीं है। लेकिन आप साफ़ करते समय ऐसे घिसना नहीं है, हल्के ऐसे गीले कपड़े से साफ़ करना है। बहुत से लोग ऐसे रगड़ते हैं, वैसा नहीं रगड़ना चाहिए। जो bleach हम बाज़ार की लाते हैं उसको भी इस तरह रगड़ के नहीं निकालना होता, हल्के हाथों से निकालना पड़ता है। तो पहले इस तरह आप चेक कर लें, इसके बाद में चलिए अभी आपको चेहरे पे लगा के और बता देती हूँ। इसके बाद में इस तरह की रुई या जिसे कॉटन बोलते हैं वो लेंगे और इस तरह लगाएंगे। तो लगाने से पहले आप चेहरे को पहले साफ पानी से धो लें और साबुन ना लगाएं। तो आपको साबुन नहीं लगाने, बगैर साबुन के ही धो लेना है। और उसके बाद में इस तरह हम चेहरे पे लगा लेंगे। तो मैं आपको चेहरे पे लगा के दिखा रही हूँ, क्योंकि हाथों पे लगा के दिखाने से कोई मतलब नहीं रहता। तो चेहरे पे ही लगाना है और आंखों से बचाते हुए लगाना है, आंखों में नहीं लगना चाहिए। इस तरह आपको बहुत आराम से इस तरह चेहरे पे लगा लेना है। bleach को आपको पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लेना है, गर्दन पे भी लगा लेंगे। और इस तरह मैं bleach को चेहरे पे लगा चुकी हूँ। और लगाते समय आपको आंखों का ध्यान रखना है, आंखों में ये bleach नहीं जानी चाहिए, क्योंकि हम बाज़ार की भी लगाते हैं तो आंखों का हमें विशेष ध्यान रखना पड़ता है। और आंखों में अगर जाती है तो जलन हो जाती है, इसलिए आप आंखों का ज़रूर ध्यान रखें और आराम से पूरे चेहरे पे लगा लें। और लगाने के बाद में बीस से पच्चीस मिनट हम सूखने का इंतज़ार करेंगे। तो अभी जो bleach है वो सूख चुकी है। इसके बाद में मैंने एक कपड़ा लिया है निकालने के लिए जो bleach है, तो हम पानी में डाल लेंगे कपड़ा और डालने के बाद में जो कपड़े का पानी है वो इस तरह दबा के निकाल देंगे। और इसके बाद में चेहरे से हम bleach को हटा लेंगे आराम से, घिसना नहीं है क्योंकि ऐसे घिसते हैं तो चेहरे पर फिर हमारे वो लाल लाल चकंदे हो जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, आराम से आपको bleach को चेहरे से हटाना है। और ये जो bleach है बिल्कुल हर्बल है और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी कहीं भी ऐसे जलने का ऐसा निशान नहीं हुआ कि बहुत से लोग मानते हैं कि इनो या नींबू जो होता है वो हम अगर चेहरे पे लगाते हैं तो हमारा चेहरा जल सकता है या कुछ बिगड़ सकता है चेहरे का, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आप देख सकते हैं मैं आराम से हटा रही हूँ और मेरे चेहरे पे बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ कि जल गया है, कहीं से कुछ बिगड़ गया, ऐसा नहीं हुआ, आप देख सकते हैं। तो इस तरह आप आराम से कपड़े से bleach को हटा लें और आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से bleach बराबर सही लगी थी और सही से हटा लिया मैंने और बिल्कुल अच्छे से चेहरे पे एक चमक आ गई है। तो इस तरह आराम से मैंने पूरे चेहरे से जो bleach है वो हटा रही हूँ और आप देख सकते हैं बिल्कुल सही से हमारी जो bleach है वो हुई है और चेहरे पे एक चमक आ गई है। तो इस तरह मैं हटा चुकी हूँ। हटाने के बाद में चेहरा मैंने धो लिया है और ऐसे आपको टॉवल से आराम से चेहरे को पोंछ लेना है।
तो आप इस तरह चेहरा पहले साफ करके फिर जो भी क्रीम लगा रहे हैं तो आप ज़रूर लगाएं, लेकिन आप साबुन वगैरह ना लगाएं, अगले दिन लगा सकते हैं। लेकिन जो भी क्रीम आप लगाते हैं वो आप अवश्य लगाएं, नहीं तो क्या होगा कि आपकी जो चेहरे की त्वचा है वो खींचने लग जाएगी। तो अगर आप क्रीम नहीं लगाते हैं तो जो आपको सूट होती है रात दिन लगाते हैं तो वो क्रीम आप लगा सकते हैं। और नंबर दो, अगर आपके मुहासे हैं चेहरे पे तो आप भूल के भी बाज़ार की या घर की bleach बिल्कुल ना लगाएं, क्योंकि बिल्कुल लगाते ही आपको इतना जलन होगी कि आपको दर्द सहन नहीं हो सकता। तो पहले आप मुहासे जो है उनको ठीक करें, और उसका वीडियो मैं पहले बना चुकी हूँ, तो उसका लिंक मैं अपने इस वीडियो के नीचे आपको दे दूँगी। तो अगर आपके मुहासे हैं तो वो भी आप ठीक कर सकते हैं। और ये जो bleach है वो आप पंद्रह दिन में, महीने में लगा सकते हैं, और ये धीरे धीरे अपना असर दिखाती है, क्योंकि इसमें कोई केमिकल नहीं है जो कि एकदम से जादू करे। तो आप धीरे धीरे पंद्रह दिन में, महीने में लगाएंगे तो आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा, क्योंकि हम बाज़ार की जो लाते हैं उसमें केमिकल होता है, वो तुरंत अपना रिजल्ट देती है, और ये थोड़ा धीरे धीरे। तो आप इस तरह बना के अपने चेहरे पे लगा सकते हैं, और ये बहुत ही अच्छे से बन जाती है और आसानी से भी बन जाती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। तो आप भी बनाइएगा और फिर हमें बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें, कमेंट अवश्य कीजिएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।